आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, इस प्रश्न में दिया गया है कि दिष्टकरण का अर्थ होता है। इसके लिए हमें यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहले ऑप्शन ए में दिया गया है कि प्रत्यावर्ती उल्टता का, उल्टता को बढ़ाया जाना। बी में दिया गया है कि प्रत्यावर्ती उल्टता का घटाया जाना। सी में दिया गया है कि धारा को एक ही दिशा में प्रवाहित करने की व्यवस्था करना। और डी में दिया गया है कि किसी यंत्र की शून्य त्रुटि सही करना। जैसा कि आप इस चित्र में देख सकते हैं, यहाँ पे दिष्टकरण किया जा रहा है। तो आप देखेंगे कि दिष्टकरण करने के लिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले यहाँ पे जो यहाँ पे परिपथ है, उसके इस परिपथ के जो निवेशी है अर्थात जो इनपुट है उसमें हम क्या देते हैं, यहाँ पे एसी उल्टता देते हैं, अर्थात जो प्रत्यावर्ती उल्टता है इसे हम यहाँ पे देते हैं। तथा जो निर्गत हमें जो प्राप्त होता है वह क्या होता है, हमें यहाँ पे दिष्टकारी हमें उल्टता प्राप्त होती है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पे आप देख रहे हैं अर्ध तरंग दिष्टकारी का यह जो है परिपथ है। इसमें हम यहाँ पे इनपुट में हम एसी उल्टता देते हैं, इसे ट्रांसफार्मर अर्थात यहाँ पे इस प्रकार से कुंडली से हम यहाँ पे क्या करते हैं, इसे प्रवाहित करते हैं। और यहाँ पे एक यहाँ पे पीएन संधि डायोड लगा होता है, जिसकी मदद से हमें यहाँ पे जो निर्गत सिग्नल है इस यहाँ पे प्रतिरोध के माध्यम से हमें यहाँ पे प्राप्त होता है। तो इसके लिए यदि हम यहाँ पे इन जो तरंग है, जो निवेशी तरंग है और जो निर्गत तरंग है, इसको हम यहाँ पे देखें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे जो निवेशी प्रत्यावर्ती सिग्नल का यहाँ पे तरंग है, इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पे जो प्रत्यावर्ती तरंग है यहाँ पे धनात्मक दिशा में तथा ऋणात्मक दिशा में, दोनों दिशा में यह क्या होती है, इस प्रकार से प्रवाहित होती है। तो इस प्रकार से धन और ऋण दोनों दिशा में यह क्या होती है, दोलन करते हुए आगे बढ़ती है। मगर जो हम यहाँ पे निर्गत धारा या निर्गत उल्टता हम देखें तो वह क्या है, यह सिर्फ एक ही दिशा में आपको प्राप्त होगी, यह जबकि धनात्मक दिशा में यहाँ पर प्राप्त हो रही है तथा ऋणात्मक दिशा में प्राप्त नहीं हो रही है। तो यही जो है यह दृष्टिकृत निर्गत सिग्नल होता है, अर्थात यह एक ही दिशा में दोलन करते हुए यहाँ पे हमें प्राप्त होती है। तो इस प्रकार से हमें यहाँ पे जो मुख्य जो दिष्टकारी है उसका जो मुख्य उद्देश्य हो क्या होता है, वह धारा को एक ही दिशा में प्रवाहित करने की यहाँ पे व्यवस्था होती है। तो इस प्रकार से हमें जो प्रश्न में पूछा गया था कि दिष्टिकरण का अर्थ होता है, तो पहला हमें क्या दिया गया था ऑप्शन में, यहाँ पे दिया गया था कि प्रत्यावर्ती उल्टता का बढ़ाया जाना। तो यहाँ पे जो प्रत्यावर्ती उल्टता को नहीं बढ़ाया जाता, यहाँ पे प्रत्यावर्ती उल्टता को दिष्टकारी उल्टता में परिवर्तित किया जाता है। तो यहाँ पे यह गलत होगा। बी में क्या दिया गया था, यहाँ पे दिया गया था कि प्रत्यावर्ती उल्टता को घटाया जाना, तो यहाँ पे यह भी नहीं होता, तो यह भी गलत होगा। सी में क्या दिया गया है, यहाँ पे दिया गया है कि धारा को एक ही दिशा में प्रवाहित करने की व्यवस्था करना। तो आप जैसे आपने यहाँ पे देखा इस यहाँ पे तीस तरंग के माध्यम से कि यहाँ पे एक ही दिशा में है, यहाँ पे यह धनात्मक दिशा में है, तो यहाँ पे ऑप्शन सी जो है एकदम सही होगा। डी में क्या दिया गया है, इसमें दिया गया था कि किसी यंत्र की शून्य त्रुटि सही करना, तो यहाँ पे कोई शून्य त्रुटि सही नहीं किया जाता, तो यह भी गलत है। इस प्रकार से हम यहाँ पे कह सकते हैं कि सिर्फ यहाँ पे ऑप्शन जो सी है वह क्या होगा, यहाँ पे सही होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, IIT, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।